Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट थ्री है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैंगजी अपने भाई को बोलता है, अब तक तो तुम मुझसे नफरत करते थे, तो अब तुम्हें क्या हो गया? उसका भाई बताता है, अब बहुत कुछ बदल चुका है। चैंगजी यहाँ से अपने डॉक्टर के पास चला जाता है और उनसे पूछता है, यंशु के झूठ बोलने पर मुझे इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन क्यों होता है? डॉक्टर उसे बताता है, हो सकता है यंशु के साथ तुम्हारा बचपन का या फिर कोई पास्ट का नाता हो, लेकिन चंगजी को तो अपने बचपन के बारे में कुछ भी याद नहीं था। इधर जिन्यू यंशु के लिए लंच भेजता है और फिर उसे मूवी देखने के लिए बुलाता है, लेकिन यंशु उसे बोल देती है मैं काम में बिजी हूँ और उसकी टिकट उसे वापस करने आ जाती है, मुझे अपनी इन ट्रिक्स में फंसाने की कोशिश मत करो। लेकिन जिन्यू उसे बताता है मैं तुम्हारे साथ दोबारा रिलेशनशिप में आना चाहता हूँ। ये सब दूर से चंगजी भी देख रहा होता है और वो फ्रस्ट्रेटेड होकर युनशु को आकर बोल देता है, अगर तुम्हें उसे हाँ कहना है तो हाँ कह सकती हो या ना कहना है तो वो भी बोल सकती हो, तुम्हारी मर्जी, पर तुम उसे परेशान ना करो। तुम तो हमारी कंपनी में भी जिन्यू की वजह से ही रह रही हो ना। लेकिन युनशु बोलती है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, और गुस्से में यहाँ से अपने पड़ोसी फ्रेंड के पास आ जाती है और पीछे से जिन्यू चंगजी के घर पर आ जाता है, क्योंकि उसके घर में गर्ल्स के फुटवेयर्स देख लेता है और अपने भाई को चिढ़ाने लग जाता है, तुम तो बड़े छुपा रुस्तम निकले भाई। एक्चुअली मैं जिन्यू अपने भाई को बताने आया था, तुम जरा युनशु को काम कम दिया करो ताकि वो मेरे साथ घूमने जा सके। तभी बाहर से पैरों की आवाज आने लगती है, तो उसका भाई फटाफट देखने के लिए बाहर आता है, लेकिन बाहर कोई भी नहीं था क्योंकि यंशु को जिन्यू के वहाँ होने की खबर पता चल गई थी, इसलिए वो वापस आ गई थी। थोड़ी देर बाद चेंगजी भी अपने भाई को घर से भगा देता है, जिसके बाद यंशु घर में वापस आ जाती है। चेंगजी युनशु पर गुस्सा होने लग जाता है क्योंकि उसकी वजह से उसकी लाइफ ट्रबल बन गई थी, लेकिन तभी जिन्यू भी वापस आ जाता है। यंशु बोलती है मुझे बहुत से काम था इसलिए आई थी, लेकिन जिन्यू बोलता है मास्क लगाकर कौन काम के लिए आता है। चंगजी उसे समझाने लगता है तो जिन्यू को उस पर गुस्सा आता है और एक चाटा धर देता है, मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। यंशु बोलती है पहली बात ऐसा कुछ नहीं है और अगर ऐसा कुछ हो भी तो तुम्हें इससे क्या लेना देना। लेकिन चंगजी उस पर गुस्सा करता है, तुम ये बोलकर बात को और बढ़ा रही हो। जिसके बाद वो अपने भाई को आराम से बिठाकर सारा मामला समझा देता है और उसके भेजे में बात घुस जाती है। लेकिन अब जिन्यू को डर लग रहा था और पूछता है इतने टाइम से तुम दोनों साथ में रह रहे हो, हो सकता है तुम्हारे मन में जरा बहुत फीलिंग तो आई गई होगी ना एक दूसरे के लिए। लेकिन चंगजी तुरंत बोलता है इतनी ज्यादा झूठी लड़की को मैं कैसे पसंद कर सकता हूँ। यशु भी बोल देती है मैं इस जर्मोफोबिक लड़के को कैसे पसंद कर सकती हूँ। जिन्यू बोलता है ठीक है पर मैं तुम दोनों पर नजर रखूंगा। ये बोलकर चला जाता है, लेकिन रात में उसको अजीब अजीब सपने आने लग जाते हैं। इसलिए ये डिसाइड करता है ये भी अपने भाई के घर पर ही शिफ्ट हो जाएगा। चंगजी भी अपने भाई को एक एग्रीमेंट पकड़ा देता है, अगर तुम मेरे घर पर रहोगे तो तुम जो भी सामान उठाओगे उसे वहीं पर रखना होगा।
इस पर जिन्यू भी सोच में पड़ जाता है और वो उसके घर में शिफ्ट होने का प्लान भी कैंसिल कर देता है। उसके बाद युनशु उसे बुलाकर साफ साफ शब्दों में समझा देती है, पहले मैं तुम्हें पसंद करती थी पर उस बात को सात साल हो चुके हैं। इन सात सालों में मैं काफी बदल गई हूँ, मेरी पसंद नापसंद तुम्हें कुछ भी नहीं पता। इस बातचीत के बाद जिन्यू कंपनी में आना बंद कर देता है और अपने भाई से हेल्प मांगता है कि वो उसे युनशु के लाइक और डिसलाइक के बारे में बताए। बचपन में चैंग जिन्यू को हर गलत काम करने से रोका करता था, लेकिन वो नहीं मानता था और गलत काम होने के बाद उसकी जगह उसकी सारी पिटाई ग्रैंड माँ चेंगजी को ही लगाती थी। प्रेजेंट में चेंगजी उसकी हेल्प करने से मना कर देता है। जिन्यू बोलता है, मैं आपसे कंपनी में कभी भी नहीं आऊंगा, फिर कहीं तुम उसे लाइक तो नहीं करने लगे हो। ये सब सुनने के बाद चेंगजी उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है, लेकिन इसके बदले में वो उसे एक एग्रीमेंट साइन करवाता है। एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग चेंगजी उसकी हेल्प करेगा, पर बदले में जिन्यू को हर रोज कंपनी में आना होगा और अच्छे से काम करना होगा। इसके बाद चेंगजी अपने काम पर लग जाता है। वो युनशु का सामान लाकर जिन्यू को पकड़ाता है, जो कि युनशु का डस्टबिन था, जिससे कि जिन्यू युनशु के लाइक और डिसलाइक के बारे में पता लगा सके। और उसके बाद चेंगजी खुद भी युनशु से उसके मास्क से लेकर स्लीपर तक के ब्रांड के नाम पूछने लग जाता है, बल्कि उसकी पढ़ने वाली लड़कियों की मैगजीन भी पढ़ने लग जाता है। लड़कियों वाले काम में चेंगजी का इतना इंटरेस्ट देखकर युनशु को लगने लग जाता है कहीं सच में ये गे तो नहीं है। और कंपनी में भी उसे चेंगजी और उसके सेक्रेटरी के बिहेवियर को देखकर ऐसा ही लगता है। बाकी दो स्टाफ मेंबर भी उनके बारे में यही बातें कर रहे होते हैं और स्टाफ मेंबर की सारी बातें युनशु सेक्रेटरी को जाकर बता देती है। सेक्रेटरी तो शॉक हो जाता है, वो चेंगजी के पास आता है। चेंगजी सेक्रेटरी को अपने साथ एक मीटिंग में ले जाना चाहता था, लेकिन युनशु ने अभी सेक्रेटरी को जो बातें बताई थी वो उसे याद आ जाती है, इसलिए बहाना बनाकर मना कर देता है और बोलता है मुझे अपनी गर्लफ्रेंड के बर्थडे पर जाना है। लेकिन चेंगजी बोलता है तुम झूठ क्यों बोल रहे हो, अभी लास्ट टाइम तो तुम उसका बर्थडे बनाकर आए थे, एक साल में कितनी बार बर्थडे बनाती है। तो सेक्रेटरी उसे बताता है वो मेरी एक्स गर्लफ्रेंड थी, अब मुझे नई गर्लफ्रेंड का बर्थडे बनाने जाना है। चेंगजी अपने सेक्रेटरी से उसकी लव लाइफ के बारे में पूछता है। सेक्रेटरी को उस दिन अपनी गर्लफ्रेंड के बर्थडे पर जाना था, लेकिन वो चेंगजी की वजह से उस दिन काफी ज्यादा लेट हो गया था। अभी उसकी मुलाकात रास्ते में क्यूना से हो जाती है कि अब उसकी करंट गर्लफ्रेंड है। उस दिन उसकी हालत बहुत ज्यादा बुरी थी क्योंकि उसने बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली थी। सेक्रेटरी उसे अपने घर पर ले आता है क्योंकि उस लड़की की वजह से सेक्रेटरी का फोन टूट गया था और अब वो उसे इसके पैसे मांग रहा होता है। क्यूना बहुत ज्यादा अमीर होती है तो इसलिए वो अपना फोन उसे दे देती है। सुबह होने पर सेक्रेटरी उसे वहाँ से भेजना चाहता था, इससे पहले उसकी गर्लफ्रेंड आकर उसे वहाँ देख ले, लेकिन क्यों ना यहाँ से नहीं जाना चाहती थी, इवन बहाना बनाती है मैं अपनी इस फटी हुई ड्रेस के साथ बाहर कैसे जा सकती हूँ। तो सेक्रेटरी उसे अपने कपड़े दे देता है पहनने के लिए, लेकिन अभी भी वो बोल रही थी मैं इन कपड़ों को पहनकर बाहर नहीं जा सकती।
जिसके बाद सेक्रेटरी उसे घर पर छोड़कर ही अपने काम पर चला जाता है और वापस आने पर उसे पता चलता है उसके पीछे से उसकी गर्लफ्रेंड घर पर आ गई थी और उसने यहाँ पर क्यूना को देख लिया था, साथ ही उसके घर का भी कचरा मचाकर चली गई। जिसके बाद सेक्रेटरी गुस्से में क्यूना को अपने घर से निकाल देता है। उसके बाद वो अपनी गर्लफ्रेंड को मनाने के लिए जाता है, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड ने तो इतने ही टाइम में अपना दूसरा बॉयफ्रेंड ढूंढ लिया था और दूसरी तरफ क्यूना तो सेक्रेटरी का पीछा ही नहीं छोड़ रही थी, इसकी वजह से अब वो सेक्रेटरी की गर्लफ्रेंड है। और आज उसी के बर्थडे का बहाना कर कर सेक्रेटरी चैंगजी से छुट्टी लेकर चला जाता है। इधर चैंगजी घर पर आने के बाद चैंगजी छुपके से युनशु के रूम की हर चीज की फोटो क्लिक करता है। उसके बाद वो जिन्यू को दिखा देता है ताकि उसे पता चल जाए युनशु को क्या क्या पसंद है। जिन्यू तो ये देखकर खुश हो जाता है और अपने भाई को पप्पी दे देता है, लेकिन चैंगजी को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, जिससे कि उसे पता चल सके युनशु के रूम में क्या क्या है। युनशु को बुलाकर अब यही सारा सामान दिलाता है। युनशु बोलती है ये सारा सामान मेरे रूम में है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये मेरा फेवरेट होगा। मेरी फेवरेट चीजों को खरीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, इसलिए मैंने ये सब खरीद रखा है। युनशु पेंटिंग म्यूजियम में जाती है, लेकिन जिन्यू यहाँ पर भी पहुंचकर ऐसे जता रहा होता है जैसे कि उसे पेंटिंग बहुत ज्यादा पसंद है। इत्तेफाक से यहाँ पर जिनियाओ भी आ जाती है, लेकिन उसे देखकर यंशु गुस्से में यहाँ से चली जाती है। जिनियाओ जिन्यू को बोलती है जब वो तुम्हें छोड़कर चली गई है तो तुम उसके पीछे क्यों भाग रहे हो। जिन्यू तो उसे सुनाकर चला जाता है। घर पर टीवी के रिमोट को ढूंढने के चक्कर में युनशु के हाथ में वो एग्रीमेंट लग जाता है जो चेंगजी ने अपने भाई के साथ साइन किया था, और उसे पता चल ही जाता है आखिरकार क्यों चैंगजी उसके सामान में इतना ज्यादा इंटरेस्ट ले रहा था। लेकिन वो डिसाइड करती है आगे भी ऐसे ही चलने दिया जाए, मजा आएगा। चैंगजी युनशु के लिए बहुत सारे स्नैक्स लाता है। युनशु तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, लेकिन चैंगजी बताता है ये सब तुम्हारे लिए जिन्यू ने भिजवाया है। युनशु को ये सब पसंद आ गया था, लेकिन फिर भी वो बोल देती है मुझे ये स्नैक्स पसंद नहीं है। तुम्हें इतना भी नहीं मालूम, मुझे नाइट स्नैक्स बिल्कुल भी पसंद नहीं, मुझे रात में कुछ भी खाना अच्छा नहीं लगता। जिसके बाद चंगजी को समझ नहीं आता आखिरकार युनशु को क्या पसंद है। युनशु उसे बताती है मुझे पैसा, कार, शूज, क्लोथ, इवन तुम्हारी मोल की हर चीज पसंद है। भले ही उसने उसके सामने तो उसने कुछ नहीं खाया था, लेकिन चंगजी के जाते ही वो खाने को ठूसने लग जाती है। चंगजी सोचता है ऐसे तो मुझे अपनी सारी कंपनी ही इसके नाम करनी पड़ जाएगी। जिन्यू युनशु के लिए नई कार लेकर आता है, बोलती है तुम्हें क्या लगता है ऐसे मैं तुम्हें पसंद करने लगूंगी, इससे अच्छा तो तुम मेरा प्रमोशन करवा दो। जिसके बाद बेचारा अपने भाई से युनशु के प्रमोशन की बात करता है, लेकिन चैंगजी बोलता है पहले ही मैंने उसे असिस्टेंट के साथ डिजाइनर भी बनाया हुआ है, अब मैं उसे अपनी पोजीशन दे दूं। जिसके बाद जिन्यू अपने भाई को बोलता है तुम उसकी सैलरी बढ़ा दो। चैंगजी बोलता है एक बंदे की सैलरी बढ़ा दो, बाकी एम्प्लॉइज कहाँ जाएंगे, सभी को बुरा लगेगा। जिसमें युनशु काम नहीं करना चाहती थी वही उसे दे देता है। युनशु को गुस्सा आ जाता है और वो सीधा चैंगजी के पास आकर इसकी वजह पूछती है, लेकिन जब उसे पता चलता है ये सब कुछ सैलरी बढ़ाने के लिए किया गया है तो वो चैंगजी को बता देती है मैंने तुम्हारा और तुम्हारे भाई के बीच वाला एग्रीमेंट देख लिया है। युनशु को बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था, तुम मेरी प्राइवेसी के बारे में अपने भाई को बताते क्यों फिर रहे हो। चैंगजी बोलता है मुझे मालूम था वो तुम्हें कभी हार्म नहीं करेगा, इसलिए मैंने उसे बताया, और वो कोई और लड़का नहीं बल्कि वही लड़का है जिसे कुछ सालों पहले तुम पसंद करती थी। लेकिन यंशु तो गुस्से में अपने पड़ोसी दोस्त के पास चली जाती है। पड़ोसी फ्रेंड बोलता है तुम मुझसे इसलिए गुस्सा हो क्योंकि उसने तुम्हारी सारी बातें चिन्यू को बताई, या फिर इसलिए गुस्सा हो कि वो अपने भाई की हेल्प कर रहा है तुम्हें पटाने में। लेकिन यंशु को तो इन दोनों ही वजह से गुस्सा आ रहा था। यंशु काफी ज्यादा ड्रिंक कर लेती है और यहीं पर सो जाती है। दूसरी तरफ चेंगजी को टेंशन होने लग जाती है क्योंकि काफी रात हो गई थी और युनशु अभी तक घर वापस नहीं आई थी, जिसके बाद वो उसे ढूंढने के लिए निकल जाता है। वो हर किसी से उसका फोटो दिखाकर उसके बारे में पूछ रहा था, पर उसे उसका कुछ भी पता नहीं चलता। सुबह होने पर युनशु जैसे ही वापस आती है तो चेंगजी उसे बहुत ज्यादा सुनाने लग जाता है, ऐसे ही बिना बताए कहीं पर कैसे जा सकती हो। युनशु उसे बताती है मैं कहीं पर नहीं गई थी, पड़ोसी के घर पर थी और ड्रिंक करने की वजह से वहीं पर सो गई थी। जिस पर चेंगजी तो उस पर और भी ज्यादा भड़कने लग जाता है, जिसके बाद युनशु फिर से गुस्से में घर से चली जाती है। यहाँ पर एक शॉपकीपर उसे बताती है तुम्हारे वॉलपेपर पर जो फोटो लगी है वही फोटो लेकर कल एक लड़का घूम रहा था और तुम्हारे बारे में पूछ रहा था। युनशु को तो यकीन ही नहीं हो रहा था क्या चेंगजी सच में मुझे ढूंढ रहा था। तभी उसे एक वर्कर भी मिल जाती है जो उसे सेम बात बोलती है, जिसके बाद युनशु चेंगजी को सॉरी और थैंक यू बोलना चाहती थी, लेकिन वो तो उसे इग्नोर कर कर ऑफिस निकल जाता है। यंशु जैसे ही कंपनी पहुंचती है चेंगजी तो ऐसे दिखा रहा था जैसे वो उसे जानता ही नहीं है। यंशु को भी इस पर गुस्सा आ जाता है, वो उसे घूरी रही होती है और लीना उसे देख रही होती है। शूटिंग खत्म होने के बाद लीना उसे बोलती है चंगजी तुम्हें कभी नहीं मिलने वाला, लेकिन यंशु उससे अभी बहस नहीं करना चाहती थी इसलिए कोई जवाब नहीं देती। जिसके बाद लीना चंगजी के पास आकर बोलती है मुझे प्रोजेक्ट के बारे में तुमसे कुछ क्वेश्चन पूछने हैं, तो क्या हम लंच के लिए चल सकते हैं? लेकिन चैंगजी यंशु को बुलाकर लीना को बोलता है तुम्हें कुछ भी पूछना हो तो तुम इससे पूछ सकती हो। बेचारी लीना के अरमानों पर तो पानी फिर जाता है। इधर सेक्रेटरी चुपके से अपने बॉस को ब्लाइंड डेट पर देखने के लिए आया होता है, जहाँ पर इत्तेफाक से यंशु भी पहुंच जाती है। सेक्रेटरी उसे बताता है बॉस के सारे ब्लाइंड डेट ऐसे ही फेल हो जाते हैं क्योंकि बॉस सभी के सवालों के सीधे सीधे जवाब दे देते हैं। असिस्टेंट बताता है बॉस के फेस पर कई बार कॉफी और ड्रिंक भी गिर चुकी है, इस बार भी ऐसा ही होने वाला था, लेकिन युनशु आकर बचा लेती है। लेकिन चैंगजी तो उस पर गुस्सा करने लग जाता है, तुम्हारी वजह से मेरी ब्लाइंड डेट चली गई। जो कॉफी इसने पी थी उसका बिल भी युनशु को ही पे करना पड़ता है। चैंगजी युनशु को बताता है अगर दोबारा कभी भी तुम घर छोड़कर गई तो तुम्हें बारह बजे से घर पहले वापस आना होगा, वरना घर के दरवाजे हमेशा के लिए तुम्हारे लिए बंद हो जाएंगे। यंशु को गुस्सा आ जाता है और झूठ बोलती है, ये जो तुम फिश खा रहे हो ना, ये दो दिन पुरानी है और मैंने सुना है तुम पूरी रात मुझे ढूंढ रहे थे। चेंगजी बोलता है, तुम मेरी जिम्मेदारी हो, सिर्फ इसीलिए मैं तुम्हें ढूंढने गया था। चेंगजी खाना खाना स्टार्ट कर देता है, लेकिन युनशु आ जाती है, खाना अच्छा है ना? लेकिन चेंगजी बोलता है, ये साफ कर देना। इधर लीना तो स्ट्राइक पर बैठ जाती है, जब तक चेंगजी नहीं आएगा मैं शूटिंग नहीं करूंगी। इधर जिन्यू को समझ नहीं आ रहा था, इतना सब कुछ करने के बाद भी युनशु उसे इम्प्रेस क्यों नहीं हो रही है। तो चेंगजी उसे बता देता है क्योंकि उसे हमारे एग्रीमेंट के बारे में पता चल गया। लीना को शूट के लिए मनाने के लिए चेंगजी अपने भाई को उसके पास भेजता है और ये प्लान युनशु का ही होता है, क्योंकि लीना जब शूटिंग के लिए मानेगी तभी तो युनशु खुश होगी और होता भी ऐसा ही है। लीना मान जाती है। चेंगजी इसी बात का फायदा उठाता है और वो अपने भाई से सारे कंपनी के काम करवाने लग जाता है युनशु के नाम पर। युनशु ऐसे ही डिजाइन बनाती रहती है और उनकी कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ता है, जिससे उनकी सेल भी इंक्रीज हो जाती है। जिन्यू को भी अब अपनी कंपनी में अच्छे से इंटरेस्ट आने लगा था। युनशु भी अब उससे इतना ज्यादा नहीं चिढ़ती थी। बातों बातों में ही जिन्यू चेंगजी के बारे में बताता है, जब वो छोटा था तो स्कूल में एक लड़की हमेशा उसे लव लेटर लिखा करती थी, लेकिन चेंगजी ने तो कभी वो लेटर पढ़े ही नहीं। जिन्यू की अच्छी परफॉर्मेंस को देखकर ग्रैंडमा भी बहुत ज्यादा खुश थी। ग्रैंडमा चेंगजी को बोलती है, इस बार जो होल्डिंग सेरेमनी होगी उसमें जिन्यू जरूर आना चाहिए, लास्ट टाइम की तरह नहीं होना चाहिए। वो इस बारे में जिन्यू से बात करता है, लेकिन जिन्यू बोलता है, अगर तुम मेरी युनशु को गर्लफ्रेंड बनाने में हेल्प करोगे तभी मैं उसी सेरेमनी में जाऊंगा। चेंगजी बोलता है, ऐसा तो एग्रीमेंट में कहीं नहीं लिखा था कि मैं उसका तुम्हें बॉयफ्रेंड बना दूंगा, मुझे सिर्फ तुम्हें उसकी पसंद नापसंद के बारे में बताना था। जिन्यू नहीं मानता, फिर मैं सेरेमनी में नहीं आऊंगा, तुम खुद देख लेना। इसके बाद चेंगजी युनशु से मिलने आता है। युनशु गिरने वाली थी, चेंगजी उसे पकड़ लेता है और ये फर्स्ट टाइम था जब चेंगजी ने किसी चीज को बिना सैनिटाइजर लगाए ही पकड़ लिया था। ये बात युनशु को बहुत ज्यादा अजीब लगती है। चेंगजी बोलता है, तुम बहुत मेहनत करती हो इसलिए मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, और उसे डिनर के लिए इनवाइट करता है। युनशु तो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है। यहाँ पहुँचने पर उसे एहसास होता है भले ही उसकी पहली मुलाकात चेंगजी के साथ अच्छी नहीं थी, पर अब वो उसे पसंद करने लगी है। लेकिन तभी उसके ये सपने टूट जाते हैं क्योंकि चेंगजी की जगह जिन्यू वहाँ पर आता है। युनशु को मजबूरन उसके साथ डिनर करना पड़ता है और दूसरी तरफ होल्डिंग सेरेमनी चल रही होती है जहाँ पर जिन्यू युनशु के साथ आ जाता है और चेंगजी की मेहनत काम आ जाती है उसे यहाँ तक लेकर आने की। युनशु को बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि चेंगजी ने जो उसके साथ किया था उसे पसंद नहीं आया। उसकी स्टेप सिस्टर जुनियाओ भी आकर उसे सुनाने लग जाती है, मुझे मालूम है तुम जिन्यू से शादी करना चाहती हो ताकि तुम उसकी कंपनी की मालकिन बन जाओ, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। यंशु को मालूम था उसकी सौतेली बहन भी जिन्यू को ही लाइक करती है। मेरा तो पता नहीं, पर मैं तुम्हें तुम्हारे इरादों में कामयाब नहीं होने दूंगी। मुझे अच्छे से पता है तुम उसे पसंद करती हो। तभी वहाँ पर जिन्यू भी आ जाता है।
जिनियाओ को लगता है कहीं ये बात उसकी बहन इसे ना बता दे, इसलिए वो वहाँ से चली जाती है। जिन्यू इस पार्टी में युनशु के साथ डांस कर रहा होता है, लेकिन तभी उसकी ग्रैंडमा वहाँ पर आ जाती है और युनशु को चाटा लगा देती है और उसे बहुत ज्यादा सुनाती है। इवन उसके ऊपर वाइन भी गिर देती है और फिर अपने पोते को बोलती है, ये सिर्फ तुम्हारे पैसों के लिए तुम्हारे साथ है। और यंशु से पूछती है, बताओ इस बार तुम्हें कितने पैसे चाहिए हैं मेरे पोते का पीछा छोड़ने के। लेकिन यंशु भी बोल देती है, क्या इतने पैसे काफी होंगे इस कंपनी की मालकिन की पोजीशन खरीदने के लिए? ये सुनकर ग्रैंडमा को तो और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, लेकिन चंगजी बीच में आ जाता है और युनशु को वहाँ से ले जाता है और उसे समझाता है, तुम्हें उनसे इस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए थी। युनशु बोलती है, मुझे उनसे ज्यादा गुस्सा तुम पर आ रहा है। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं ग्रैंडमा ने स्कूल टाइम में भी युनशु को आकर चाटा लगा दिया था, सबके सामने उसकी इंसल्ट कर दी थी। तुम्हारी मॉम कितनी बेकार है, उसने पैसों के लिए एक अमीर आदमी से शादी कर ली। जुनियाओ तो ये देखकर बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। जिसके बाद जिन्यू पर नजर रखने के लिए ग्रैंडमा ने सेक्रेटरी को उसके पीछे लगा दिया था। जिन्यू को ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था और युनशु भी इन सब तानों से बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी। जिसके बाद सेक्रेटरी युनशु को बोलता है, तुम जिन्यू को छोड़ दो। इस बार युनशु भी मान जाती है और जैसे कि उसकी ग्रैंड माँ पैसे भी दे रही थी तो इस बार युनशु पैसे भी ले लेती है, क्योंकि उन्हीं पैसों से वो पढ़ाई करने के लिए अब्रोड चली गई थी ताकि वो अपनी मोम और अपनी सौतेली बहन से अपना पीछा छुड़वा सके। प्रेजेंट में जुनियाओ फिर से उसे चिढ़ाने के लिए आ जाती है। युनशु को पता था सात साल पहले भी उसी की बहन ने जिन्यू की ग्रैंडमा को बताया था उन दोनों के रिश्ते के बारे में, और आज भी उसी ने ये बात उसकी ग्रैंडमा तक पहुंचाई थी। युनशु उसे बोलती है, तुम जिन्यू को कभी नहीं पा पाओगी क्योंकि तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है। ये तो आज तक उसे कभी अपनी फीलिंग भी कन्फेस नहीं की है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं जब जिन्यू फर्स्ट टाइम स्कूल में आया था, जुनियाओ को वो उसी दिन पसंद आ गया था। उसने वैलेंटाइन डे पे छुपके से जिन्यू के लिए गिफ्ट भी रखा था, लेकिन जब जिन्यू को पता चला ये गिफ्ट उसे यंशु ने नहीं दिया तो वो ये गिफ्ट किसी और को दे देता है। तो देखकर जुनियाओ को बहुत ज्यादा बुरा लगता है। जब उसे पता चलता है जिन्यू तो उसकी बहन युनशु को लाइक करता है, इसलिए उसने ही उनकी फोटोज लेकर जिन्यू की ग्रैंडमा को भेज दी थी। जिसके बाद ग्रैंडमा ने अपने पोते को घर पर ही कैद कर लिया था और वो उस टाइम पर भी कुछ नहीं कर पाया और आज भी नहीं कर पा रहा था। इधर चंगजी को समझ नहीं आता युनशु कहाँ चली गई, वो उसे ढूंढने के लिए जा ही रहा होता है तभी वो वापस आ जाती है और उसे बोलती है प्लीज मुझे डिस्टर्ब मत करो, और सीधा अपने कमरे में आ जाती है। इधर जिन्यू को उसकी ग्रैंडमा ने कैद कर लिया था, लेकिन उनके घर से जाते ही वो घर से भाग जाता है। इधर मिसेस गू को युनशु की इतनी ज्यादा इंसल्ट करने के बाद भी सुकून नहीं मिला था, इसलिए वो उसे कंपनी से भी निकाल देती है और फिर चेंगजी पर गुस्सा करती है। तुम्हें सब कुछ पता था, फिर भी तुमने युनशु को यहाँ पर जॉब क्यों दी? जिन्हें अपने भाई को बार बार कॉल कर रहा था, लेकिन चेंगजी कॉल रिसीव नहीं कर पाता। चेंगजी को बहुत ज्यादा बुरा लगता है जब उसे पता चलता है युनशु को जॉब से निकाल दिया गया है। वो मिसेस गु को बोलता है, आपको उसे ऐसे कंपनी से नहीं निकालना चाहिए था, वो हमारी कंपनी का बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है। मिसेस गु बोलती है, अगर तुमने उसकी इतनी ज्यादा साइड ली ना तो मैं तुम्हें यहाँ से भी निकाल दूंगी, वैसे भी ये कंपनी हमारी है। इधर जिन्यू देखता है उसकी ग्रैंडमा के आदमी उसका पीछा कर रहे हैं। देखकर वो पुलिस को कॉल कर कर बता देता है, मुझे एक औरत ने अपने घर पर कैद कर रखा है। लेकिन जैसे ही ग्रैंडमा वापस घर आती है वो पुलिस को अच्छे से समझा देती है, मैं इसकी ग्रैंडमा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा ये आपको बता रहा है। चेंगजी भी ग्रैंडमा को आकर समझाता है, आपको चिन्यू के साथ ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए, इससे कोई प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो सकती। लेकिन मिसेस गो तो उल्टा उसे ही डांटने लग जाती हैं, तुम्हारी वजह से ही तो ये सब हो रहा है। इधर युनशु अपने नेबर फ्रेंड के मना करने पर भी बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लेती है। जब उसका दोस्त उसे घर छोड़ने आता है तो चेंगजी उस पर ही भड़कने लग जाता है, तुमने इसे इतनी ज्यादा पीने कैसे दी, इसे रोक नहीं सकते थे क्या? लेकिन फ्रेंड तो उसे ही सुनाने लग जाता है, तुम तो इसके बॉस हो तो बिना गलती के इसे जॉब से कैसे निकाल दिया। उसके जाते ही चेंगजी बड़ी हिम्मत कर कर युनशु को उठाता है, लेकिन वो एकदम से वोमिट कर देती है। लेकिन उसके बावजूद भी वो एक अच्छे लड़के की तरह उसकी हेल्प करता है। लेकिन युनशु तो अभी भी उसके लिए गालियां बड़बड़ा रही होती है, जब से तुम मेरी लाइफ में आए हो मेरी लाइफ खराब हो गई है, तुम्हारी वजह से मेरी जॉब और घर दोनों चला गया, इवन मेरा दिल भी कहीं खो गया है। चेंगजी तो उसकी बातें सुनकर हंस रहा होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।